नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। मैं पंडित आशीष शर्मा लेकर आया हूं दीपावली पूजन से संबंधित अहम जानकारी। लक्ष्मी पूजा के क्या हैं शुभ मुहूर्त, स्थिर लक्ष्मी के शुभ मुहूर्त क्या हैं, स्थिर लक्ष्मी के लिए क्या पूजा पाठ विशेष तौर पे करनी चाहिए, दुकान के लिए व्यवसाय के लिए कौन से मुहूर्त हैं, घर के लिए क्या मुहूर्त हैं, दिन में कौन से मुहूर्त हैं और रात में कौन से मुहूर्त हैं, उसके बारे में मैं यहाँ चर्चा शुरू करने वाला हूँ। जैसा कि अभी आप सब लोग जानते हैं कि कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की अमावस्या के दिन दीपावली का पर्व मनाया जाता है। इस बार 14 नवंबर 2020 को कार्तिक मास कृष्ण पक्ष में अमावस्या के दिन दीपावली का पूजन होगा। उसमें सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि लक्ष्मी पूजा के शुभ मुहूर्त दुकान और व्यवसाय के लिए कौन से शुभ मुहूर्त हमारे सामने हैं। देखिए, दुकान और व्यापार के लिए, क्योंकि जहां से आपकी रोजी रोटी चलती है, जहां पर आप जाकर काम करते हैं, उसके लिए शुभ मुहूर्त में पूजन करना बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है, क्योंकि उस दिन धनु लगन में गुरु अपनी स्वयं की राशि में चल रहे होंगे और बहुत अच्छा बल उनको मिलेगा। इसमें आप बिल्कुल भी मन में इस प्रकार का द्वेष ना रखें या वहम ना रखें कि उस समय तो राहु काल चलेगा तो राहु काल में ऐसा हो जाएगा, लेकिन गुरु का अच्छा, अपने आप में एक बहुत अच्छा बल मिलता है। गुरु स्वयं अपने आप में धन के कारक हैं, कोष के कारक हैं, सभी प्रकार का सौभाग्य देने में सक्षम है गुरु। इसलिए धनु लगन में लग्नेश लगन में ही विराजमान होंगे और ये लगन उस समय प्रातः नौ बज के बारह मिनट से ग्यारह बज के सोलह मिनट तक होगा। इसका मतलब है दुकान के लिए, व्यापार के लिए, फैक्ट्री के लिए, जहां पर आप काम करते हैं उसमें लक्ष्मी पूजा के जो लिए शुभ मुहूर्त है वो है प्रातः नौ बज के बारह मिनट से ग्यारह बज के सोलह मिनट के बीच। अब हम बात करते हैं लक्ष्मी पूजा के शुभ मुहूर्त घर के लिए क्या होने चाहिए। घर में स्थिर लक्ष्मी के लिए जो समय काल है सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ है कि लक्ष्मी का आगमन हो, लक्ष्मी हमारे घर में स्थिर रूप से विराजमान हो जाएं। उसके लिए वृषभ लगन है, सायंकाल के समय में ये लगन उदय हो रहा है, जो कि शाम को साढ़े पाँच बजे से उदय होगा और सात बजकर छब्बीस मिनट तक शाम तक चलेगा, यानी दो घंटे का वो समय काल होगा जिस दौरान आपको अपनी पूजा प्रारंभ कर लेनी है। क्योंकि कुछ लोगों की पूजा पाठें बहुत लंबी होती हैं, लेकिन ये वो समय है जिसमें हमें मुख्य मुख्य पूजा पाठ कर लेनी चाहिए। बाकी स्तोत्र पाठ वगैरह पढ़ते हैं, हवन करते हैं, अनुष्ठान करते हैं, वो एक कितना भी बड़ा आप उसको बढ़ा सकते हैं, लेकिन यहाँ साढ़े पाँच बजे से शाम के सात छब्बीस का मुहूर्त सबसे ज़्यादा आपके लिए शुभ रहने वाला है। घर में इसी समय आप अवश्य पूजन करें। अब बात करता हूं मैं विशेष पूजा की कि उस दिन क्या विशेष पूजा होनी चाहिए। आप क्रमशः माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु, कुबेर महाराज जी और हनुमान जी की क्रमशः पूजा करें। उनके मंत्रों का अनुष्ठान, उनका आह्वान, उनको स्नान कराना, उनको स्थान प्राप्त कराना, उनको पंचामृत से स्नान कराना, ये सब बहुत ज़्यादा मुख्य है कि उनको आप वस्त्र दीजिए, उनको पुष्प दीजिए, फल दीजिए, फूल दीजिए, इन सबसे आप क्रमशः उनकी पूजा करेंगे। उसके बाद लक्ष्मी विष्णु जी की गायत्री, ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्, इस मंत्र से आप हवन भी कर सकते हैं, अन्यथा इस मंत्र की अधिक से अधिक जाप कर सकते हैं। और हाथ में पुष्प और चावल, पुष्प लेकर, चावल नहीं लेने हैं, पुष्प ही लेने हैं, हाथ में सिर्फ गुलाब के पुष्प लेकर हर बार मंत्र बोलते हुए आप लक्ष्मी और भगवान विष्णु को ये अर्पित कर सकते हैं। उसके बाद घर के मुख्य जो मुखिया होते हैं, घर के जो विशेष लोग होते हैं, उन उस दिन दिवाली की रात को अगर वो लोग कनक धारा स्तोत्र, महालक्ष्मी स्तोत्र, श्री सूक्तम माता लक्ष्मी के लिए, पुरुष सूक्तम भगवान विष्णु के लिए, गोपाल सहस्रनाम या विष्णु सहस्रनाम का अगर आप पाठ करते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि ये विशेष पूजा इसलिए है उस दिन जो भी मुहूर्त होते हैं, क्योंकि विशेष वार और विशेष मुहूर्त का अपने आप में बहुत बड़ा महत्व होता है। उस दौरान आप जो भी पूजा पाठ करते हैं वो अपने आप में सिद्ध हो जाती है। माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु, कुबेर महाराज, हनुमान जी, भगवान श्री राम, ये सब आपसे विशेष मुहूर्त में पूजा करने के बाद प्रसन्न हो जाते हैं और माता लक्ष्मी आपके घर में स्थिर रूप से विराजमान रहती हैं। सभी प्रकार से धन धान्य के लिए आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा ये विशेष पूजन। तो कीजिएगा इस प्रकार से पूजन, और जो मुहूर्त मैंने बताया उस दौरान आप अपने घर, मकान, ऑफिस, व्यवसाय स्थल पर आप पूजा कर सकते हैं। आप सभी को दीपावली पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार।